नमस्कार मैं रविश कुमार जब सरकार हैं आपको कम्मिनिस्ट बताकर गिरफतार करने आने लगें तो समझ लेने का वो आखरी वक्त होता है कि अब आपकी कोई हैसियत नहीं रही जब टीवी चैनल अर्बन नकसल और कम्मिनिस्ट बताकर देश का दुश्वन बताकर होता है कि अब नौकरी से लेकर पढ़ाई पर बात नहीं होगी अब आपकी बात ही नहीं होगी और जो भी होगी उस प्रोपेगेंडा के हिसाब से होगी जिसे मैं अक्सर थीम एंड फियोरी यानि हिंदू-मुस्लिम कहता हूं जिसे लेकर एक तरफ विरोधी या सवाल करन में लॉंच हुआ है जिसके सहारे धीरे-धीरे मीम बनकर आपके वाटसप में आने लगेगा कि ये लोग कुछ लोग देश के दुश्मन हैं आप लाठिया खाते रहें कि सरकारी नौकरी में बहाली कब होगी मगर आपके सारे रास्ते बंद कर दिये जाएंगे सरकार के अल आखो नौजवानों की जिन्दगी बरबाद हो जाती है पुने पुलिस ने आज देश वर में छापे मार कर पांच मानवा दिकार कार करता हो पत्रकारों वकीलों और कवियों को गिरफतार किया है इस साल जनवरी कोरे गाउं भीमा में हुई हिंसा के संदर में ये गिरफता बाद कई जगों पर छापे पड़े हैं वकील प्रशांद बुशन ने ट्वीट किया है कि फांसीवादी दांत अब खुले में निकलाएं पुने पुलिस गौतम नौलखा को पुने ले जाना चाहती थी मगर दिल्ली हाई कोट ने रोक लगा दी वे पुलिस सुरक्षा में अपने ही घर में रहेंगे और सिर्फ अपने वकीलों से मिल सकेंगे। इन में से एक कियां से एक चिट्टी मिली थी जिसमें वरवरा राओ का नाम था। प्रधान मंतरी की हत्या का मामला हो और गिरफतारी अगस्त के आखिर में हो वो भी जून 20 जुलाई बीच जाने के बाद अगस्त बीच जाने के बाद तो बहुत कुछ समझ में आता है और बहुत कुछ उससे भी जादा समझ में आता है। यह मौका था मराठा पेश्वा के उपर दलित समझ मुदाय की जीत को यादगार रूप में मनाने का। दलित कारिकरता और विचारक शोशितों की जीत के रूप में मना रहे थे, बड़ी संख्या में पहुंचे थे, मगर दक्षिन पंथी कारिकरताओं ने इसका यह कैकर व लोगों से पूच्ताच के संदर में ही यह चापे पड़े हैं, गिरफतारियां हुई हैं ऐसा बताया जा रहा है। कारिकरताओं ने प्रेस कांफरेंस की है और वहाँ एक पत्रकार के घर भी छापा पड़ा है। पुलिस ने अपनी तरफ से कोई प्रेस कांफरेंस नहीं किये, गिरफतार किये गए लोगों में वकील, लोगों में वकील, सुधा भारदवाज भी शामिल हैं, आप उनके ट् की दुनिया में अर्बन नकसल कहा जाता है। सुधा के द्वारा शेयर किये गए सारे मामलों और खबरों को आप देखेंगे, तो वो लोगों, आम लोगों की हक और जिंदगी से जुड़े सवालों को, खबरों को शेयर करती हैं। सेंटर फॉर एकनॉमिक्स की स्थापना की थी। स्क्रोल वेबसाइट की पत्रकार सुप्येश शर्मा ने ट्वीट किया है कि पत्रकारों से, 36 गड़ के पत्रकारों से उनका इसी बात को लेकर रिष्टा था कि फलां कॉर्परेट ने किसी बेयावाज, आदिवासी या मज साथ उनके काम को देखने से उन्हें गर्ब होता है, वो दुनिया भर की इन्वर्सिटी में जाकर लेक्चर देती रही हैं, आई टी कानपूर से मैथेमेटिक्स की पढ़ाई की हैं, दिवायर वेबसाइट पर आप मोनो बिना गुपता ने सुदा भारदवाज की जिन्दगी में जो त्याक किया है, बिना किसी जाच मुकदमे के क्या न्यूस चैनल गरीबों के लिए उनकी समर्पित जिन्दगी को इस तरह दागदार कर सकता है, क्योंकि अब गोदी मुडिया यही काम रह गया है, उसका इसलिए कर भी सकता है. वारण नहीं था उस चीज़ का, और हम सिर्फ दो ही लोग हैं, महिलाए हैं घर पे और इस तरीके से उनका आना और वो दस लोगों का आना इस टाइब का, तो हमें वो चीज़ तो बिलकुल भी एक हरेस्मेंट ही है. एक और नाम है आनन्द तेल तुम्डे, जिनके गोवा वाले घर में छापा पढ़ने की खबर है, आनन्द अपने घर में नहीं थे. आनन्द तेल तुम्डे का नाम और मुकाम दलित मसलों पर लिखने वालों में काफी उंचा है और बड़ा है. आप खुद भी उनके लेक इंटरनेट पर सर्च कर पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं कि क्या इस तरह की बारीक सोच और बहतरीन लिखने वालों को निउस चैनल को मिलेगा है. इकनामिक एंड पॉलिटिकल विकली, इंडियन एक्सप्रेस, आउटलूक, हिंदू, कारवान पत्रिका, वायर, स्क्रोल, मिन्ट ना जाने किसकी साखबार में आनन्द लिखते रहे हैं और उनके लेक को गंविता से लिया जाता रहा है. इंजिनिरिंग की पढ लिखने पढ़ने की दुनिया में आगए. आधुनिक भारत में दलित निताओं की विरासत को लेकर उनकी समझ काफी गहरी और साफ मानी जाती है. आनन्द ल्तुम्रे के पिता एक दलित मजदूर थे. बहुत गरीबी में इनकी पढ़ाई लिखाई हुई है. स्कूल में कु की पेंटिंग कर अपनी पढ़ाई का खर्चा निकाला था और इसी पैसे से सो नीली टोपियां खरीद कर छात्रों के बीच पाबाट दी थी. पांच दशक बाद यही बच्चा टाटा इंस्टिटूट अफ सोसल साइंसे से पीजडी करता है. एक किताब लिखता है रिपब निकाओं ने कड़ी प्रतिक्रिया जताई है. उन्हें लगता है कि सनातन संस्था को लेकर ATS के गिरफतारी और जाज की काम्यावी से ध्यान हटाने के लिए यह सब किया गया है. सरकार इस गिरफतारी के जरिये डराना भी चाहती है. पुलीस ये स्टोरी बना रही है कि ये लोग भीमा कोरे गाओं में कोई नकसल एंगिल है और ये लोग सब अर्बन माविस हैं. ये एक पूरा स्क्रिप्ट जो की सरकार और सरकार के स्पोक्समन और उनके कुछ मीडिया और्गनाजेशन जो सरकार के कबजे में हैं जो ये प बनाया जारा है तो ये तो एक तरे का डेकलरेशन ओफ एमर्जंसी ही हो गया. This government has silenced or paralysed the political system. Now those who are against this government, agitating against the government and raising voice against the government are NGOs, non-governmental organizations, non-political organizations, but those who have roots in the masses. With this rate, government is trying to silence these masses, but I doubt whether the NGOs will be silent. They will be, I think, some more active now in opposing this government. पूरे हिंदूस्तान भर में है, social activists हैं, बुद्धी जी भी हैं, दलित एक्टिविस्ट हैं, उनको पकड़ा गया है. और इसको उस नजरिये से भी आवसे देखा जाने जी भी मैं गोरे गाओं। बड़ा आयोजन हुआ. दलित समाज को एक स्वाबिमान से जुड़ा हुआ हुआ. विरोध किया, भाजबा और RSSP लोगा रिपोर्ट किया, उनके खिलाफ रिपोर्ट दच की, उसी को काउंटर करने के लिए जो आयोजक लोग थे या आयोजकों के समर्थक लोग थे, उनके खिलाफ एक साजी स्रची गई. मैं इस वक्त देख रहा हूँ कि निष्ठा जैन, तिस्ता, नकुल सानी, नेहा दिक्षित, मोहित पांडे जो जेन्यू के पूर्वध्यक्ष हैं, स्वामी अगनिवेश, हरी शायर हैं और परणजे गुआ ठाकुर्ता हैं, सहेला रशीद हैं, जो वाइस प्रेजिडेंट जेन्यू की, इन सब ने इनकी तुरंट गिरफ्तारी की बात मांग की है, और निंदा की है, हम आपसे समझना चाहते हैं कि आपकी प्रतिक्रिया क्या है, क्यों बहुत सारे एक्टिविस्ट और पत्रकार इस गिरफ्तारी को लेकर इतना उग्र हैं? असर तो बहुत ही आदिवासी दलिश समाज में इसका असर तो बहुत ही घंबीर है, क्योंकि जैसे कि सुदा भार्वाज साथ नाम आज आए हैं, और कई लोग को तो मैं रेपूटेशन से जानता हूं, कई को मैं अच्छी तरह से जानता हूं, जिसे सुदा भार्वाज, इ के साथ रहा है, उनके हक के लिए लड़ने के लिए, और बिलकुल विताउट एनी वाइलन्स, बिलकुल अहिमसा के साथ, सिर्फ अपने जो जो भी विचार है, आगे लाना, वकालत के साथ, कोर्ट में लड़ना, कॉंस्ट्यूशनल राइट्स इन आदिवासे को दिलाना, और अनल तेल तुमजे जी को बहुत एशने जांता, वह जाने माने बुदि जी भी हैं, और उनके जो अम्देट करके उपर, उनके जो लेख हैं, मैं मानता हूं, सबसे बड़िया, एनललिकली, सबसे स्ट्रोंग लेख हैं, और मेरे समझ में सरकार का ये इरादा है, कि जो बोड़ीजीवी हो चाह पत्रकार हो ये वकीन हो जो समाझ सेवक हो अलागों में रहे को मैं लोग ऐसे हैं ये तरफ तो अिद्वासी की समझशय भी समझ सकते हैं और दूसी तरफ अगोरेजी में पढ़े हो या वगालत पड़ा है तो वह माने देखें रेप्रेजेंटेंटेंटेंटे वाइडर सोसाइटी इन सब लोग को भार करना चाहते हैं या तो घ्रिफ्तार करेंगे या बस्तर में आप जानते हैं कई पत्रकार को तो विल्कुल बहुंतों एक्सपल कर दिया है क्योंकि मेरे सम बारदोडवाज को भी निकाल दो शंकर गवान ऊगी तो चले गए जो भी इमांदार और जो करेजिस पत्रेकार है बहादूर पत्रेकार है उनको भी वहाँ से निकाल दिया जाए तो आदिवासी के आदिवासी कोई भी ऐसा नहीं रहेगा वहाँ जो आदिवासी के जीवन का साथ दे और उनके जो राइट्स हैं उनको आगे लाए एक दूसरा सवाल आपने सुधा भारदवाज के बारे में कहा राम हम जानना चाहते हैं कि वो सुधा भारदवाज वकील हैं ट्वीटर पर हैं सब के सामने हैं और दिल्ली नैशनल इंवर्सिटी लॉड दिल्ली में वो पढ़ाने भी आती हैं विजिटिंग प्रोफेसर हैं क्लास में जाने के लिए तरसते हैं भले उनकी तरह 36 गड़ में जाकर गरीबों के लिए वकालत ना कर पाते हूं मगर सराते हैं चाहते हैं कि वो भी ऐसा कुछ कर सके हैं आप उनके बारे में बता सकते हैं क्या मैं उनको पर्सनली नहीं जानता हूँ लेकिन बहुत सालों से मैं उनका वर्क फॉलो कर रहा हूं और मैं जानता हूं क्योंकि मैं भी 36 बर कई बार गया हूं और शंकर्गुाण जी से मेरी भी तलुका थी और शंकर्गुण योगी जी ऐसे माने कारे करता थे जो परियावलन अंदोलन में भी शहमिल थे मजदूरों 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 के साथ भी काम करते थे तो मैं इनको सुधा बढ़द्वाज को अच्छी से पर्सनली अच्छी से नहीं दानता हूं लेकिन जहां तक मेरा समझ है वह बिलकु सिर्फ मजदूर, किसान, आलिवासी, दलित के साथ काम करना उनके अगर गलत केसे पुलीस ने लाए हो तो उनको विरोध करना, कौर्ट में लड़ना, उनको रिलीव देना यही काम बहुत सालों से कर रही है और उनने बहुत सारे पत्रकार को, समाज सेवा को, यूमन राइ इंडियन डेमोक्राइट मानूमा, आनंतिल तुम्डे के हाँ जो छापी की खबर है, उस खबर ने आपको हैरान क्यों किया, जी, मेरे समझ में ये तर्म इसलिए आया है क्योंकि अर्बन मिडल क्लास को डराने के लिए, क्योंकि अगर आ ये जो मोधी सरकार ने जो ये सपन दिखाया, अर्बन मिडल क्लास को, कि हम एक बहुत ही, मने, क्या कहूं, प्रोस्परस सोसाइटी बन जाएंगे, सिंगपोर जैसे, और ये कॉल रोक रहा है, ये हमारी यात्रा कॉल रोक रहा है, सिर्फ ये अर्बन नकसल, जो आदिवासी को भड़का रहे हैं, उनको कह रह कर रहे हैं लोग की, अर्बन मिडल क्लास को डराने के लिए, और कन्फ्यूस करने के लिए, क्या आपको लगता है, कि इसका संबन्द चुनावी राजनिती से भी हो सकता है, कि सवाल इसी बहाने मुद्दों को ट्याला जा सके, और दूसरी बात है, जो बार-बार अर्बन कहा जा रहा है, यह क्या शब्द है, इसके बारे में आपकी कोई टिपनी है, हम जानना चाहते हैं, अर्बन अकसल क्या है? मैं तो सरकार का मन मैं नहीं पढ़ सकता हूँ, लेकिन आनन टेल तुम्दे मैं मानता हूँ कि हमारे देश में सबसे प्रसिद दलित बुद्दी जीवी हैं, और उनका जो अमबेटकर के जीवन और अमबेटकर थौट पर उनका जो ग्रास्प है, उनका जो अंडरस्टेंड किसी के पास नहीं है, और एक तरफ तो मूदी जी बोलते हैं कि मैं अमबेटकर हमारे रोल मॉडल है, मैंने अमबेटकर का म्यूजियम खुला है, और दूसरी तरफ उनकी जो सरकार है, सबसे प्रसिद जाने माने अमबेटकर स्कॉलर पर हमला करते हैं, मुझे समद में नहा क्या ये अर्बर नकसल का जो जुमला गठागा गया, क्या इसलिए किया गया है कि शहरों में जो नौजवान सकरीयां जो सवाल करते हैं, और हर तरह की नाइनусाफी को क्वेस्छिण करते हैं, उनको डराने के लिए इस तरह की एक टैकलाइग बनाई गई जाने है, ताकि श सरकार दराना चाहती है जो भी प्रश्न उठाएं जो इस सरकार के जो कमजोर हैं उन पर ज्यान दें उनको डराने के लिए ऐसा करा जा रहा है लेकिन चुनाव से इसका क्या मन लेना देना है वो तो आप तुम उता सकते हो रवीश मैं चुनाव मैं मैंने एलेक्शन एक्सपर्ट नहीं हूं लेकिन मैंने समझ मैं क्यूंकि मैंने आदिवासियों पर बहुत सालों से काम किया है इतिहासिक तो पर मैंने आपको बताए मैंने वरियर एलविंट की जीवनी भी लिखी है तो मैं जो भी आदिवासी सरकार जिस जिन इलाकों में हमारे जादा है वहां पे हाइड़ोलेक्री व्य रिस् глазल भी वहीं पाए जाते हैं तो और प्राइड सेक्टर का ध्यान आदिवासी इलाखों unter पहे और पूजपती के लूट को आसान करने के लिए यह सब विफ्तारी हो रही है मेरे समझ में कि अगर कोई भी प्रदेशी सरकार हो पूजपती पूजपती लोग उनके जो पूजपती दोस्ते में चाहते हैं कि यह पास आए तो आजिवासी को वहाँ से हटाना उनको माने बिलकुल डिस्पोजपत करना इस रास्टे में जाना चाहें तो आप नहीं चाहते हैं आप नहीं चाहें सरकार नहीं चाहेगी और पूजपती लोग और कम चाहेंगे कि वहाँ पे एक्टिविस्ट हो पत्रकार हो सुदा भारदाजी जैसे वकीर हो जो ये सब अन्याय रोके तो ये मेरे समझ में ये तो बिल्कुल साफ है इस इस अ कॉर्परेट पॉलिटिकल प्लॉट चुनाव से क्या संबन्द है ये मैं नहीं बना सकता हूँ अरुद्धती राय हो प्रशान भूशन हो इंदरा जैसिंग हो वकील इंदरा जैसिंग इन सब ने का और कई अन्य व्यक्तियों ने डॉक्यमेंटरी बनाने वालों ने मजदूर संगठनों ने इस गिरफतारी की निंदा किये राम मैंने कभी आपको इतना एजिटेटेड इतना उग्र नहीं देखा कि मुझे अवंन नक्सल कहना चाहिए कह सकते हैं मुझे तो कोई वहारे बीच होते तो वह सुदा भार्दवाज के साथ रहते उनके साथ गांदी जी डिफेंडिंग सुदा भार्दवाज इंग कोड़ तुडिक अगर वह वकालत में होते और वह अगर आज जीवित होते तो वही